जय हिंद साथियों, मेरा नाम है अरुण कुमार, आप देख रहे हैं t2classes। आज की वीडियो में हम इंडियन Art and Culture के अंतर्गत जो वीडियो बना रहे हैं उसका नाम है मुगल आर्किटेक्चर। मुगल स्थापत्य कला की जो विशेषताएँ रही हैं, जो कुछ स्पेशल स्पेशल फीचर्स हैं मुगल स्थापत्य कला के, उसकी चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। आगे आने वाली वीडियो में हम मुगल स्थापत्य कला के अंतर्गत जो जो इमारतें बनाई गई, जो जो मकबरे बनाए गए, जो जो गार्डन बनाए गए, उन सब के बारे में बातें करेंगे। तो देखिए, जो मुगल स्थापत्य कला है, मुगल आर्किटेक्चर है, वो इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर है। मतलब उसमें Indian architecture plus Islamic architecture जो है, दोनों का संगम देखने को मिलता है। और इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर जो है वो सल्तनत काल में रही। उसके बाद जो प्रांतीय प्रांत के जो छोटे-छोटे राजा आए, उन्होंने भी इस, इस स्थापत्य कला को अपनाया। लेकिन जो ये इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर है, इंडो इस्लामिक स्थापत्य कला है, इसका जो स्वर्ण काल है वो मुगल शासन में ही देखने को मिलता है। इस इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर का जो स्टार्टिंग होती है, प्रारंभ होता है, वो बाबर के द्वारा किया जाता है। उसको थोड़ा आगे बढ़ाया जाता है अकबर के द्वारा, और चरमोत्सर्ग पे अपने पीक पे ये पहुँच जाती है शाहजहाँ के रेइन में, शाहजहाँ के शासनकाल में, और औरंगजेब के शासनकाल आते आते जो है इस मुगल स्थापत्य कला का पतन होने लगता है। तो इसी मुगल स्थापत्य कला की क्या विशेषताएँ हैं उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। विशेषताओं में सबसे पहले जो है इसके अंदर जो बिल्डिंगें बनाई गई, जो इमारतें बनाई गई, उसमें लाल बलुआ पत्थर का इस्तेमाल किया गया, रेड सैंड स्टोन का इस्तेमाल किया गया। मैं आपको ज्योग्राफी में बता चुका हूँ, रेड सैंड स्टोन हिंदुस्तान में, इंडिया में कहाँ कहाँ पर मिलता है। संगमरमर का इस्तेमाल पहली बार इसी स्थापत्य कला के अंतर्गत किया गया। वाइट मार्बल का इस्तेमाल किया गया, खुरदरे पत्थर का प्रयोग भी किया गया। और वाइट मार्बल का सबसे जो महत्वपूर्ण, सबसे इम्पोर्टेंट उदाहरण जो है वो शाहजहाँ के द्वारा बनाया गया ताजमहल, आपको पता ही होगा, वो वाइट मार्बल से बना हुआ एक बेहतरीन नमूना है इस स्थापत्य कला का। विशेष, विशाल परिसर वाली संरचनाएँ बनाई जाती थी, बहुत बहुत बड़ी संरचनाएँ, उसका जो बाउंड्री थी, बाउंड्री बहुत बड़ी होती थी, विशेष, विशेष रूप से विशाल परिसर होता था। मीलों तक फैले हुए किले बनाए सॉरी मीलों तक फैले हुए किले बनाए जाते थे मुगल स्थापत्य कला के अंतर्गत। घुमावदार और कोणदार मेहराबें होती थी। मेहराबें क्या होती है, जैसे अगर ये दरवाज़ा है तो दरवाजे के ऊपर जो टाट बनाई जाती है जिसे हम मेहराब कहते हैं, तो वो जो टाट होती थी, मेहराब होती थी, वो घुमावदार भी होती थी और कोणदार भी होती थी और बड़ी बड़ी बड़े बड़े आकार की होती थी। तो इस स्थापत्य कला की विशेषता क्या रहेगी, घुमावदार और कोणदार मेहराबें। अगली विशेषता जो बहुत इंपॉर्टेंट है, पेत्रा द्वारा, पेत्रा द्वारा टेक्निक का इस्तेमाल मुगल आर्किटेक्चर में विशेष रूप से किया गया। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, पेत्रा द्वारा।
पेत्रा द्वारा में क्या होता है कि मार्बल को के ऊपर जो है चित्रकारी करी जाती है, हार्ड मार्बल के ऊपर चित्रकारी करी जाती है और रत्नों की नक्काशी करी जाती है और फिर उसे जो है बिल्डिंग में चिपका दिया जाता है। यानी मार्बल के ऊपर भी रत्नों की और नक्काशी, कलरफुल पेंटिंग जो की जाती है उसको पेत्रा द्वारा तकनीक कहते हैं और पेत्रा द्वारा तकनीक का इस्तेमाल मुगल स्थापत्य कला में मुगलों के द्वारा किया गया। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, पेत्रा द्वारा तकनीक क्या होती है और किसके द्वारा इसका इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा छोटा छोटा अलंकरण का इस्तेमाल किया गया, कैलीग्राफी का, यानी सुंदर सुंदर जो हाथ से लिखी, जो हाथ की सुंदर लिखावट होती है उसे कैलीग्राफी कहते हैं। बिल्डिंगों में जो बनाई गई, जो इमारतें बनाई गई उसमें कैलीग्राफी का इस्तेमाल, बारीक अलंकरण का इस्तेमाल, सुंदर सुंदर जालियाँ बनाई गई, जो इमारतें बनाई जाती थी उनमें जालियाँ लगाई जाती थी, वो भी बहुत सुंदर सुंदर तरीके की अलग अलग डिजाइन की बनी हुई जालियों का इस्तेमाल किया गया। चार बाग का इस्तेमाल किया गया। देखिए चार बाग का इस्तेमाल विशेष रूप से मुगल आर्किटेक्चर में किया गया है। चार बाग क्या होता है, एक बीच में मुख्य इमारत होती है, उसके चारों तरफ गार्डन होता है और उस गार्डन को चार हिस्सों में बांटा जाता है। इस तरह से मुख्य इमारत से चार तरफ को जो है एक सड़क जाएगी, रोड जाएगी, इसे आप कह सकते हैं बाग वॉकवे, पैदल जाने का पथ। और इस वॉकवे के दोनों तरफ या तो पानी की पा, पानी की निकलने के लिए नालियाँ होंगी या फिर यहाँ पे फव्वारे लगे भी हो सकते हैं। और ये जो चार हिस्से बच गए, ये चार गार्डन आपको दिखाई देंगे। तो इस चार बाग कला का इस्तेमाल मुगल स्थापत्य कला में विशेष रूप से किया गया। आप जहाँ भी देखेंगे मुगल मुगल समय की बनी हुई कोई भी इमारत, वहाँ पे ज़्यादातर आपको चार बाग वाला ये वाला डिजाइन देखने को मिलता है। तो चार बाग क्या है, ये पर्शियन स्टाइल ऑफ गार्डन है। पर्शियन स्टाइल में जो गार्डन बनाए जाते हैं उन्हें चार बाग कहते हैं। Persian style of garden, main building at the centre of the quadrantal garden, चतुर्भुज गार्डन के बीच में मुख्य मुख्य इमारत होती है, divided by the walkways of flowing water in four small parts. चार छोटे छोटे हिस्सों में पानी के फ्लोइंग वाटर के द्वारा और, और पैदल पथ के द्वारा उसको बांट दिया जाता है। इसके अलावा मुगल स्थापत्य कला में आप देखेंगे कि गुम्बदों का इस्तेमाल किया गया। गुम्बद क्या होता है, मेन बिल्डिंग के ऊपर एक डोम के आकार की, ये गोल आकार की जो स्ट्रक्चर बनी होती है इसे गुंबद कहते हैं। उसके अलावा मीनारों का इस्तेमाल किया गया। मीनारें मेन बिल्डिंग के दोनों तरफ ऊंची ऊंची मीनारें बनाई जाती हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मीनारें हैं और बीच में ये गुम्बद है। तो गुम्बद का, मीनारों का, मेहराबों का, मेहराब मैं आपको बता चुका हूँ, कोणदार और घुमावदार दरवाजे। उसके अलावा अरबैक्स अलंकरण का भी इस्तेमाल किया गया। अरबैक्स अलंकरण क्या होता है, अरबैक्स का मतलब होता है कि जो नेचुरल फूल होते हैं, नेचुरल पत्ते होते हैं, उस नेचुरल फूल पत्तों का अलंकरण किया जाता था, डिजाइन बनाए जाते थे बिल्डिंग बनाते समय उसके ऊपर, तो उसे कहते थे अरबैक्स अलंकरण, अरबैक्स डिजाइन। इसका इस्तेमाल भी जो है मुगल आर्किटेक्चर में किया गया है। तो आप यह पित्रा द्वारा टेक्निक और अरबैक्स टेक्निक दोनों ही आप याद रखेंगे। और चार बाग क्या होता है ये भी आप याद रखेंगे मुगल आर्किटेक्चर के अंतर्गत।
इसके अलावा क्या-क्या बनाया गया, तो देखिए एक चीज़ और, फव्वारों का इस्तेमाल किया गया। मुगल आर्किटेक्चर में फव्वारे लगाए जाते थे और नालियाँ, पानी को ले जाने के लिए नालियों का इस्तेमाल भी मुगल आर्किटेक्चर के अंतर्गत किया गया। जैसे मैंने आपको यहाँ पे बताया गया, बताया है कि चारों तरफ, इस रास्ते के चारों तरफ या तो फव्वारे होंगे या पानी को ले जाने के लिए नालियाँ होंगी। किले बनाए गए हैं मुगल आर्किटेक्चर के अंतर्गत, महल बनाए गए हैं, मस्जिदें बनाई गई हैं, मॉस्क्यू, मकबरे बनाए गए हैं, टोम्ब, बाग बनाए गए हैं, गार्डन्स बनाए गए हैं। इसके अलावा बावलियाँ बनाई गई हैं। बावलियाँ क्या होती हैं? पानी के जो पानी का कुंड होता है ना, पानी के कुंड को बावली कहते हैं। तो बावली बनाई गई हैं और बड़ी-बड़ी मीनारें बनाई गई हैं। तो इन सब चीज़ों का निर्माण किया गया है मुगल आर्किटेक्चर के समय, मुगल स्थापत्य कला के समय, जो कि एक इंडो इस्लामिक आर्किटेक्चर है। ये उसकी कुछ विशेषताएं हैं। यहाँ पर हमने विशेष रूप से चार बाग को जाना, विशेष रूप से हमने मेहराबों को जाना, पेत्रा द्वारा को जाना और अरबेक्स टेक्निक को जाना। मिलते हैं हम अगली वीडियो में, जिसमें हम इस दौरान कौन-कौन सी इमारतें बनाई, किस किस शासक ने उनको बनाया और उन इमारतों की क्या विशेषताएं रही हैं, उस पर चर्चा करेंगे। जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।